सबसे पहले तो मैं आपको रिजल्ट दिखा देती हूँ, मेरी बॉडी पर कितनी ज़्यादा टैनिंग आ गई थी और विद इन टेन डेज मेरी स्किन कितनी ज़्यादा साफ और हाइड्रेटेड हो गई है।
अगर आपके चेहरे का कलर आपके हाथ पैरों के कलर से मैच नहीं करता है, स्किन पर बहुत ज्यादा टैनिंग आ रखी है, wrinkles, fine lines, open pores या जवानी में ही बुढ़ापा झलकने लगा है, गर्मियों में स्किन काली और ऑयली रहती है, सर्दियों में स्किन बहुत ज्यादा ड्राई हो जाती है।
इन सभी परेशानियों को दूर करने के लिए आज मैं आपको एक खास सॉल्यूशन बताऊंगी जो कि आपकी स्किन में नमी यानी कि उसे मॉइस्चराइज भी रखेगा।
राधे राधे दोस्तों, मेरा नाम है Ankita Singh kuntal. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं और अपने जीवन में बहुत पॉजिटिव हैं। क्या आपको पता है खूबसूरती की रानी the queen of beauty Cleopatra अपनी खूबसूरती को बनाए रखने के लिए गोट मिल्क का यूज किया करती थी। जी हाँ, तो आखिर इस गोट मिल्क में ऐसा क्या है? गोट मिल्क के अंदर जो फैट ग्लोब्यूल्स होते हैं ना, वो इतने ज्यादा स्मॉलर साइज में होते हैं कि जब आप इस गोट मिल्क को अपनी स्किन पर लगाते हैं तो ये आपकी स्किन के अंदर डीपली पेनिट्रेट कर जाते हैं और स्किन की परतों के अंदर जाकर ये मॉइस्चर को लॉक करते हैं, जिससे बाहर से आपकी स्किन बहुत ज्यादा सॉफ्ट और हाइड्रेटेड नजर आती है। तो इसके लिए मैं यूज करती हूँ NEUD का goat milk premium moisturising lotion. AHA आपकी स्किन में जाकर कोलेजन के प्रोडक्शन को बढ़ा देता है और कोलेजन का प्रोडक्शन बढ़ने से स्किन रिलेटेड इश्यूज लाइक झाइयां, झुर्रियां, एजिंग साइन, ये सारी प्रॉब्लम जड़ से खत्म होने लगती है। स्किन का कॉम्प्लेक्शन निखर जाता है और स्किन बाहर से सुंदर और खूबसूरत दिखाई देने लगती है। Goat milk is a power house of vitamin and minerals like vitamin A, vitamin B one, vitamin B two, vitamin B three, vitamin B four, vitamin B five, vitamin B six, vitamin C, vitamin D, vitamin E और ढेर सारे मिनरल्स लाइक पोटेशियम, मैग्नीशियम, ये सारी चीजें होती हैं। इसके अलावा it is a rich source of lactic acid, ये आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करेगा, साथ ही आपकी स्किन को इन प्रॉब्लम से हील होने में बहुत ज्यादा मदद करेगा।
300 ml की क्वांटिटी में ये आपको मिल जाएगा, जिसकी की एक्सपायरी तीन साल तक होती है।
है।
इसकी पैकेजिंग काफी ज्यादा लग्जूरियस है और ये ट्रैवल फ्रेंडली भी है, क्योंकि साथ में आपको एक पाउच मिलता है। इस पाउच में आप इस बॉटल को रखकर कहीं भी लेकर जा सकते हैं।
है।
सबसे अच्छी बात कि ये लीक प्रूफ है।
इस
इसमें कैप के पास एक लिड लगा हुआ आता है, आप इस लिड को निकालेंगे, इसे इस्तेमाल करिए, वापस से इस लिड को लगा दीजिए, ये बिल्कुल भी लीक नहीं होगा।
ये
और ये बहुत ज्यादा लाइट वेट है, तो आप जब भी इसे अपने हाथ पैरों पर लगाते हैं ये क्विकली ऑब्जॉर्ब हो जाता है, आपकी स्किन को बिल्कुल भी ऑयली नहीं छोड़ता है और डीपली आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, तो लंबे समय तक आपकी स्किन हाइड्रेटेड बनी रहती है। हाथ पैरों के साथ साथ आप इसे अपने फेस पे भी लगा सकते हैं।
है।
मेकअप करने से पहले एज अ प्राइमर भी आप इसे यूज कर सकते हैं। लड़के लड़कियां बच्चे सभी इसे अपनी स्किन पे लगा सकते हैं। ये टैनिंग को भी हटाता है। और सबसे अच्छी बात कि अब अलग-अलग मौसम में आपको अलग-अलग lotion लेने की जरूरत नहीं है, आप इसे सर्दी गर्मी बरसात हर मौसम में यही lotion यूज कर सकते हैं।
देखिए दोस्तों, कोई भी चीज अपनी स्किन अपने फेस पर लगाने से पहले आप उसके इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट को जरूर पढ़ा कीजिए। मार्केट में जितने भी ब्यूटी और स्किन केयर के प्रोडक्ट्स आते हैं, यकीन मानिए 90% प्रोडक्ट्स हार्मफुल केमिकल से भरे हुए हैं। पैराबिन, पैथेलेट, डाइऑक्सिन, फॉर्मेल्डिहाइड, एसएलएस जैसे हार्मफुल केमिकल उनके अंदर मिलाए जाते हैं जो कि हमारी स्किन के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं है।
जबकि NEUD के इस गोट मिल्क lotion के अंदर कोई भी हार्मफुल केमिकल नहीं है। आप देख सकते हो इसके अंदर पैराबिन नहीं है, सल्फेट नहीं है, एसएलएस नहीं है, डाइऑक्सिन नहीं है, कोई भी केमिकल इसके अंदर नहीं है।
अंदर गोट मिल्क के साथ साथ coconut, aloe vera, lemon extract और ग्लिसरीन जैसी नेचुरल चीजें हैं।
NEUD का एक गोट मिल्क lotion डर्मेटोलॉजिकली भी टेस्टेड है, यानी कि ये आपकी स्किन के लिए 100% सेफ है, जीएमपी एंड आईएसओ भी सर्टिफाइड है। तो दोस्तों, अगर मेरी तरह आप भी NEUD के इस गोट मिल्क lotion को घर बैठे बैठे ही मंगवाना चाहते हैं तो सभी लिंक्स मैंने इस वीडियो के कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिए हैं।
तो आप
उन लिंक्स पर क्लिक करके आप भी इसे अपने लिए इजीली ऑर्डर कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, हम सभी की स्किन पर जो डेड स्किन की लेयर होती है उसे हमें टाइम टू टाइम हटाना बहुत जरूरी होता है, यानी कि अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करना होता है। अगर आप अपनी स्किन पर जो डेड स्किन की लेयर आ रखी है उसे एक्सफोलिएट नहीं करेंगे, उसे हटाएंगे नहीं, तो उसके ऊपर और ज्यादा गंदगी जमा होती जाएगी। धीरे धीरे आपकी स्किन पर फोड़े फुंसियां बनने लगेंगे और आपको स्किन रिलेटेड कई सारे इश्यूज आने लगेंगे।
तो इसके लिए मैं आपको घर पर ही नेचुरल डीआईवाई स्क्रब बनाना सिखा रही हूँ। इसके लिए आपको लाल वाली मसूर की दाल लेनी है और चावल दोनों को बराबर मात्रा में लेकर उन्हें मिक्सी में पीस कर इस तरीके से पाउडर बना लेना है।
लेने हैं। अब इस
पाउडर को एक कांच के जार के अंदर रखकर आपने स्टोर करना है। आपको इसे बार बार बनाने की जरूरत नहीं है, एक ही बार में आप छह महीने के लिए इसे बनाकर प्रिपेयर कर सकते हैं। जब भी आपने इसे यूज करना हो एक से दो चम्मच इस स्क्रब को लीजिएगा और इसके अंदर दही, दूध कोई भी चीज़ मिक्स कर सकते हैं, पानी भी मिला सकते हैं और इसका एक पेस्ट बना लेना है। अब इस पेस्ट को आपने अपने हाथों पर, पैरों पर, अपने फेस पर, हर जगह बॉडी पर अच्छे से मसाज करनी है, स्क्रब करना है ताकि जो डेड स्किन के लेयर्स हो वो निकल जाए, स्किन अच्छे से एक्सफोलिएट, टैनिंग को भी ये हटाएगा, आपकी स्किन को सॉफ्ट और सफल बनाएगा।
पाँच
से दस मिनट तक अपने हाथ पैरों को अच्छे से स्क्रब करिएगा, उसके बाद पानी से वॉश कर लेना। देन गोट मिल्क lotion को अपनी स्किन पर जरूर लगाएं ताकि स्किन हाइड्रेटेड रहे।
तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिएगा और ऐसे ही वीडियोस आगे भी मेरे चैनल पर देखते रहने के लिए वो जो रेड कलर का सब्सक्राइब वाला बटन है ना, उसे जरूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे कृष्णा।